हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Tangled Heart vine ईज़िली कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये प्लांट एक Succulent है। तो succulents को सैंडी सॉइल पसंद होती है और उन्हें सन अच्छा लगता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग एक छोटा सा पॉट ले लेंगे। ये थ्री से फोर इंचेस का पॉट है। ये मैंने नर्सरी में भी यूज़ होता है, आप लोगों ने देखा होगा, ये मैंने ले लिया है। इसमें हम लोग इसे शिफ्ट करेंगे। ये अभी मैं अपने पॉट से निकाल के लाया हूँ ये प्लांट। ये सीड से अपने आप ग्रो हो गया था। मेरे मतलब दूसरे पॉट्स में भी लगे हुए हैं, तो वहाँ के सीड उड़ के ये एक गमले में गया था, तो वहाँ ये सीड से अपने आप ग्रो हो गया। तो पॉट में सबसे पहले हम लोग ड्रेनेज को कवर कर देते हैं कॉटन क्लोथ से। कॉटन क्लोथ लगाने से ये होगा कि हमारी जो सॉइल निकल जाती है पानी के साथ साथ, सॉइल नहीं निकलेगी। तो आप देख सकते हैं, आप सॉइल में मैं यूज़ कर रहा हूँ सैंड और इसमें थोड़ा सा कॉम्पोस्ट मिला हुआ है। तो चलिए अपने पॉट को सॉइल से फिल कर लेते हैं। और जब आप ये प्लांट लगा रहे हैं तो आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए कि मैंने बताया था जैसे कि ये एक Succulent प्लांट है, तो इसको अगर आप फुल सनलाइट में रखेंगे तो ये बहुत ही अच्छा ग्रो होगा और इसकी लीव्स काफ़ी फ्लैशी और ग्रीन ग्रीन रहेंगी। आप इसको इंडोर भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल इंडोर नहीं ग्रो कर सकते। आपको इसको कम से कम एक दो आवर की सनलाइट तो देनी ही पड़ेगी, तभी अच्छा ग्रो होएगा। और आप अगर चाहें तो इसको सुबह के वक्त की धूप दिखा के फिर अंदर अपने रूम्स में रख सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम लोग ट्रांसप्लांट कर देते हैं। ये देखिए मैं अपने पॉट से निकाल के लाया था और फिर मैंने इसको पानी में रख दिया था। देखिए कितने अच्छे से ये सीड से अपने आप ग्रो हुआ है। इसकी रूट्स देखिए, रूट्स तो ज़्यादा नहीं है, मगर ये प्लांट कितने अच्छे से ग्रो हुआ है क्योंकि ये फुल सनलाइट में था। अब मैं इसको छोटे पॉट में लगा के इसको मॉर्निंग में एक दो आवर सनलाइट दूंगा और फिर इसको अपने रूम में एज अ डेकोरेटिव आइटम रखूँगा। तो चलिए इसको लगा लेते हैं। देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है ये प्लांट। तो सबसे पहले इसको लगाने के लिए हम लोग अपनी सॉइल में एक होल कर लेंगे ताकि इसकी रूट्स डिस्टर्ब ना हो और गलती से लगाते टाइम इसकी रूट्स टूट ना जाए। अगर रूट्स टूट गई तो इसको रूट्स डेवलप करने में टाइम लग जाएगा और ये प्लांट शॉक में जा सकता है। तो हम लोग सिंपली बस सॉइल में होल करके इसको प्लेस कर देंगे और फिर अच्छे से सॉइल को फिक्स कर लेंगे। अब आप अपने प्लांट को पोजीशन दे दिए जैसे भी आप चाहें और अब मैं इस इसमें वाटर डालूंगा। देख सकते हैं आप, बहुत ही इजी मेथड है, कुछ भी नहीं करना है। और आप मेरी सॉइल भी देख लिए कितनी अच्छी बनी है। फ़ौरन पानी डालते ही जो भी एक्सेस वाटर था सब निकल गया। ये बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट होता है, इसको किसी भी तरीके की स्पेशल केयर की ज़रूरत नहीं होती है। बस आप इसको ध्यान रखिएगा, सनलाइट और पानी का आपको बहुत ध्यान रखना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करिए।